दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं glip screen recorder app के बारे में। इस ऐप में आप अपने गेम को रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसमें आप अपने गेम को 60 एफ पी एस और टेन एट्टी पी में भी रिकॉर्ड कर पाएंगे। और इस एप्लीकेशन की सबसे खास बात यह है कि इसमें आपको अनलिमिटेड स्टोरेज मिल जाएगा, जिसका आप यूज कर सकते हैं। आप इसमें अपने गेम का साउंड प्लस म्यूजिक का भी साउंड रिकॉर्ड कर सकते हैं। यह एप्लीकेशन एक best screen recorder app है और इस एप्लीकेशन के मैं सारे सेटिंग बताऊंगा, इसमें आप किस तरह से रिकॉर्ड कर सकते हैं। आज की इस वीडियो आपको glip screen recorder के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं, तो वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखें। इस एप्लीकेशन को आप प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन का मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दे दूंगा, आप वहां से भी जाकर इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन को जैसे ही ओपन करेंगे कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। सबसे पहले इसमें आपको साइन अप करना पड़ेगा। साइन अप करने के लिए आपको गूगल अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा, आप अपने गूगल अकाउंट से साइन अप कर सकते हैं। यदि आप साइन अप नहीं करना चाहते तो आपको स्किप का ऑप्शन मिल जाएगा, आप स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन स्किप करेंगे तो इसमें आपको बहुत सारे फीचर देखने को नहीं मिलेगा। तो साइन अप करने के लिए दोस्तों आपको सिंपली क्लिक कर देना है गूगल अकाउंट पर। जैसे ही क्लिक करेगा आपके सामने ईमेल आईडी आएगा, आपको सिंपली अपने ईमेल आईडी से साइन अप कर लेना है। मेरा पहले से साइन अप किया हुआ है तो ये एप्लीकेशन डायरेक्ट ओपन हो चुका है। इस एप्लीकेशन में आपको स्क्रीन रिकॉर्ड करने से पहले आपको इसमें बहुत सारे सेटिंग करना पड़ेगा। तो सेटिंग करने के लिए आपको इस लोगो पर टैप कर देना है। जैसे टैप करेंगे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको स्टार्ट रिकॉर्डर का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको टैप कर देना है। जैसे टैप करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। इसमें सबसे पहले आपको सेटिंग करना पड़ेगा। तो सेटिंग करने के लिए दोस्तों आपको स्टैंडर्ड फुल रिकॉर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा। यदि आप अपने गेम प्ले को फुल रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आपको सिंपली स्टैंडर्ड फुल रिकॉर्डर पर रहने देना है। उसके नीचे आपको दोस्तों लैंडस्केप का ऑप्शन मिल जाएगा। यदि आप अपने गेम को लैंडस्केप मोड में रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से लैंडस्केप सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि स्क्रीन को पोर्ट्रेट मोड में रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से पोर्ट्रेट सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ से लैंडस्केप ही रहने देता हूँ। उसके नीचे दोस्तों आपको वीडियो सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो वीडियो सेक्शन पर आपको टैप कर देना है। जैसे ही टैप करेंगे दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। आपको क्वालिटी का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ से कस्टम, लो, मीडियम, हाई, आप जिस भी क्वालिटी में अपने वीडियो को रिकॉर्ड करना चाहते हैं आपको यहाँ सारा क्वालिटी अवेलेबल आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से मीडियम सेलेक्ट है तो मीडियम ही रहने देता हूँ। उसके नीचे आपको रेजुलेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ से चार सौ अस्सी, सात सौ बीस, टेन एट्टी पी एक सौ चौदह सौ चालीस, आपको बहुत सारे यहाँ अलग अलग रेजोल्यूशन मिल जाएगा, आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके नीचे आपको एफ पी एस का ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ से अपने हिसाब से भी एफ पी एस सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके नीचे आपको बिट रेट का ऑप्शन मिल जाएगा, आप जो भी बिट रेट रखना चाहते हैं अपने वीडियो को आप यहाँ से रख सकते हैं। इस तरह से आप यहाँ से वीडियो का सेटिंग कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों दूसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग आता है दोस्तों ऑडियो सेटिंग का, जो कि ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है। तो ऑडियो सेटिंग करने के लिए आपको ऑडियो सेटिंग पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करें आपको दोस्तों ऊपर में म्यूट का ऑप्शन मिलेगा। यदि आप चाहते हैं अपने गेम का कोई भी साउंड रिकॉर्ड नहीं हो तो आप यहाँ से म्यूट सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके नीचे आपको माइक्रोफोन दिया जाता है। यदि आप चाहते हैं सिर्फ अपने माइक्रोफोन का साउंड रिकॉर्ड हो तो आप यहाँ से माइक्रोफोन को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके नीचे आपको इन गेम ऑडियो मिल जाएगा। यदि आप चाहते हैं सिर्फ आपका गेम प्ले का ऑडियो रिकॉर्ड हो तो आप यहाँ से इन गेम ऑडियो को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके नीचे दोस्तों जो ऑप्शन रहता है in game audio and microphone, यदि आप चाहते हैं अपने गेम प्ले के साथ साथ आप अपना वॉइस को भी रिकॉर्ड करना तो आप यहाँ से नीचे का जो ऑप्शन रहता है in game audio and microphone, इसको आप यहाँ से रख सकते हैं। उसके दोस्तों नीचे आपको मिल जाएगा एडजस्ट वॉल्यूम। आप यहाँ से अपने गेम का जो भी वॉल्यूम रखना चाहते हैं आप यहाँ से अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। आप इसे बड़ा घटा सकते हैं, आप यहाँ से इसे फुल रखना चाहेंगे तो आप फुल भी रख सकते हैं। उसके नीचे आपको मिस ऑडियो का ऑप्शन मिल जाएगा। यदि आप चाहते हैं आपका जो भी माइक यूज कर रहे हैं, जो आप साउंड बाहर से बोल रहे हैं गेम प्ले वक्त, आप इसे कितना रखना चाहेंगे आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। इस तरह से आप इस एप्लीकेशन की सारी सेटिंग कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन की अब सारी सेटिंग कंप्लीट हो चुकी है। इसमें आप गेम को रिकॉर्ड कर सकते हैं। रिकॉर्ड करने के लिए आपको यहाँ लॉन्च रिकॉर्डर का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर जैसे आप टैप करेंगे आपका रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगा। आप जो भी वीडियो को रिकॉर्ड करेंगे आपके ऑल में देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ नीचे सेक्शन मिल जाएगा कितने वीडियो को आप रिकॉर्ड किए हैं। यदि आप वीडियो को डिलीट करना चाहेंगे तो आपको यहाँ बॉक्स का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे आपका वीडियो डिलीट हो जाएगा। इस तरह से आप glip screen recorder application की मदद से अपने गेम प्ले को रिकॉर्ड कर सकते हैं। ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और चैनल पर पहले बार तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। यदि इस एप्लीकेशन में आपको कोई भी दिक्कत आता है तो आप हमें कमेंट करके पूछ।